आप सभी का स्वागत है quick hindi पर, मैं हूं abhinav singh। तो दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी खास होने वाली है। मैं इन सब कोर्सेज जो लिस्ट दिख रही है आपके सामने, इन सब कोर्सेज का full form बताने वाला हूं इस वीडियो में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कोर्सेज सभी जनरली जो हम लोग करते हैं, इनमें से कोई ना कोई कोर्स आप में से हर कोई ज़रूर किया होगा। तो काफ़ी खास है वीडियो आज की, तो बने रहेगा आखिरी तक। चलिए फिर शुरू करते हैं। तो शुरुआत करते हैं बी ए से, बैचलर ऑफ आर्ट। जो आर्ट साइड से हम लोग ग्रेजुएशन करते हैं उसको बोलते हैं बी ए, सभी जानते हो ये बात। B com bachelor of commerce, जो कॉमर्स करते हैं। bsc होता है बैचलर ऑफ साइंस। फिर आ जाता है B B A bachelor of business administration, जो कि एम बी ए से पहले जो bba कोर्स होता है उसको बोलते हैं इसको। bca होता है, ये भी बैचलर डिग्री है, मतलब एक ग्रेजुएशन लेवल का कोर्स होता है, बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन। फिर आता है बी फार्मा, ये भी एक ग्रेजुएशन है जो कि दवा के बारे में इसमें बताया जाता है, बैचलर ऑफ फार्मेसी। और btech होता है बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी। फिर एमए होता है मास्टर ऑफ आर्ट। फिर आता है एम कॉम, जिसको मास्टर ऑफ कॉमर्स, और mbbs जो कि मेडिकल में होता है, bachelor of medicine and bachelor of surgery, तो दोनों इंक्लूड होता है इसमें। एक होता है एमडी, मतलब डॉक्टर ऑफ मेडिसिन जिसको बोलते हैं, जो एमडी आप लोग सुनते होंगे मेडिकल में। एक होता है एमडी मैनेजिंग डायरेक्टर, एक पोस्ट होता है, वो अलग है और ये अलग है। फिर आता है MSc master of science, MCA master of computer application, MBA master of business administration. फिर बीटीसी आ जाता है। बीटीसी जो कि बेसिक ट्रेनिंग सर्टिफिकेट बोलते हैं, आजकल उसको नाम बदल के deled कर दिए हैं, जो नीचे वाला है deled, तो डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन होता है। और बीएड जो होता है बैचलर ऑफ एजुकेशन बोलते हैं उसको। बीटीसी पहले होता था, फिर बंद कर दिए हैं, वही सेम कोर्स deled के नाम से बना दिए हैं। deled मतलब diploma in elementary education. pgdm जो कि एमबीए जो होता है वैसे सेम वही डिग्री है, pgdm नाम बस चेंज है दोनों का, तो इसको बोलते हैं post graduate diploma in management. जैसे वो भी मैनेजमेंट में होता है, ये भी मैनेजमेंट में ही होता है। जो आईआईएम होते हैं उसमें pgdm के नाम से ही कोर्स कराते हैं। आईआईएम मतलब इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट जो होता है। एक होता है बीएमएस जो कि bachelor of Ayurvedic medicine and surgery, जो आयुर्वेद में डॉक्टर बनते हैं। फिर आईटीआई आ जाता है, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट इसको बोलते हैं। फिर आता है phd जो फिलासफी डिपार्टमेंट का होता है, डॉक्टर ऑफ फिलासफी। और एक मूवी में बताते हैं कि एक मूवी थी कॉमेडी, उसमें बोले थे phd मतलब फटा हुआ ढोल, तो वो ऐसे मजाक में बोलते हैं। तो phd का मतलब होता है डॉक्टर ऑफ फिलासफी। और ms होता है एक, ms का मतलब मास्टर ऑफ सर्जरी होता है। फिर आता है LLB, bachelor of legislative law, मतलब लॉ में जो डिग्री करते हैं। llm भी llb जैसे होता है वही चीज़, तो मास्टर ऑफ लेजिस्लेटिव लॉ बोलते हैं इसे। लॉ में जो ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन होता है उसको बोलते हैं। तो ये थी दोस्तों इंपॉर्टेंट full form. कुछ बच गया तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना, ताकि कमेंट में पढ़ के लोग जान सकें जो आपको मालूम हो। कोई और सवाल हो आपका तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। जिस टॉपिक में बोलोगे वीडियो जरूर बनाऊंगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, जो लोग नए हो चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना। फिर मिलते हैं ऐसे किसी अन्य वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।